गाइज यह कहानी एक ऐसी लड़की की है जो एक साइको आदमी के साथ एक लिफ्ट में फच जाती है फिर वाई आदमी उस लड़की के संक्रा करता है मुविन दिखाये गया है गाइज मुवि का नाम डाउन है जो कि आपको डैब निडली पसंद आएगी तो चलिए शुरू करते हैं मुवि की सुरूआत बैलेंटाइन डे से एक रात पहले फ्राइडे नाइट से जुरू होती है एक हाई टेक आफिस की बिल्डंग पूरी तरह से खाली होती है लेकिन फ्राइडे नाइट को ही जेनिफर नाम की एक लेडी और गाये नाम का एक आदम उस आफिस में होते हैं जेनिफर अपना नाइट कम खतम करके आफिस से घर जाने की तैयारी करती है क्योंकि कल उसे बैलेंटाइञ डेंडे की लिए नियूआग जाना था जहां पर उ सादविं 42 व्लूर से उसी लेप्ट में चड़ता है जिसमें जैनिफर। घाये लेप्ट में जाते ही जैनिफर से बत करने लगता है जैनिफर उसकी बातों को सुनती है लेकिन उसमें ज्यादा इंट्रेस्ट praise कैनि जैनिफर को कोई नहीं था नहीं नहीं मोवाल फॉन में नेडवर्क भी नहीं आ रहे होते हैं जैनिफर एक आइडिया सोचकर गाय को पर चरती है और उपर से इमर्जेंसी पैनल कोलने की कुछर करती है लेकर उसका यह आइडिया भी काम नहीं आता इसके बाद दौनों थपकर बैट जात जाती है और एक अच्छी लाइफ स्टार्ट करना चाहती है गाय कहता है कि उसने जैनिफर को कई बार बिल्डिंग में देखा है लेकिन उसे कभी मिले का मौका नहीं मिला इन्हें लेफ्ट में फासे दो तीन घंटे बीज जाते हैं जहां जैनिफर बोर हो रही थी इनकी ब सबसे महल गरम हो जाता है और फिर दोनल लेफ्ट में ही इंटीमेट होते हैं इंटीमेट होने के बाद गाय जैनिफर से कहता है कि तुम बहुत अच्छी हो और मैं तुमसे प्यार करता हूं जैनिफर इस बात को सुनकर थोड़ा सप्राइज होती है क्योंकि उसके लिए यह महज वन नाइट इस्टेंड था केबल टाम पास का एक जरिया गाय इसके बाद जैनिफर को सारी सचाई बताता है कि वह लेफ्ट में बाई चांस नहीं आया था वह जान बुचकर लेफ्ट में आया था बहुत दिनों से जैनिफर का पीछा कर रहा था उसे जैनिफर की सेड की चावी दिखाता है बिसकली गाय एक साइक हो था जो सेक्स के लिए कुछ भी कर सकता था जैनिफर एस सबसुनकर सौग्ड हो जाती है और पुलिस को बलाने की बात करती है जिससे दौनों के बीच में थोड़ी फाइट होती है और इसी फाइट के बीच में चावी तूड जाती है जिससे अब बे रियल में लिप्ट में फस गए थे गाय को इससे गुसा आ जाता है और वह जैनिफर के उपर फिर से हमला करता है और फिर से दौनों के बीच में फाइट होती है खुन खराबा होता है और दौनों भी हो सोकर गर जाते हैं खेर जब उनको हो साता है गाय पूरी तरह से मेंटल होकर बेहब करने लगता है चीकता है से लाता है एक साइको की तरह बात करने लगता है जैनिफर ने जो साट डैविट के लिए लिया था उसे पहनता है डैविट की फैबरिट सिगार को फूंगता है गाय एक मॉंस्टर की तरह जैनिफर से बेहब से जाने लगता है बट जैनीफर गाय की कमजोरी जान चुकी थी इसलिए वह गाय से अच्छे से बात कर उसे मैनुपलेट करने लगती है जैनीफर कहती है कि वो उसके साथ आंगे रहे यदि वो उसे पहले यहां से जाने दे तो गाय जैनीफर की बात को मान जाता है और जैनी जैनीफर इमर्जेंशी दूर को कुलने लगती है इस सबसे गाय बहुत ज़्यदे गुसा हो जाता है और वह भी उपर चड़कर जैनीफर पर अटेक करता है जिससे दौनों फिर से लेटर में गर जाते हैं और भी होस हो जाती है जब जैनीफर को होस आता है तब वह अपने प जाता है जिस पर जैनीफर उसे मारकर उसके हाथों को बांद देती है और गाय का कनफेशन लेती है गाय बताता है कि उसका असली नाम जौन है और एक बार ड्रिंग करके गाड़ी चलाने से उसका एक्रिजेंट हो गया था जिसमें उसकी गलफ्रेंट की देयत हो गई थी ज लिटिंग को चेकरने आता है तब वह सबसाद करने के लिए लिफ्ट के पास जाकर और उसे मार देता है इसके बाद गाय जाकर के डिगगी में बंद कर दीता है फिर गाय जाकर ओफिस के बात रूम में सावर लेता है और clean होकर security guard की dress पहनता है गाय security room में जाकर सभी footage को delete कर देता है फिर इसके बाद वह कार चलाकर एक dustbin के पास आता है उसका plan जैनिफर को जलाकर मानने का होता है इसलिए वह dustbin में patrol डालता है जब जैनिफर को जलाने के लिए गाय अपनी कार की डिगी खोलता है तब जैनिफर गाय को धक्का देकर वहां से उसकी कार लेकर भागने लगती है आंगे जाकर जैनिफर एक point में कार को रोकती है और reverse gear लेता है कार को तेजी से गाय को अबर चढ़ाती है गाय घायल होकर dustbin गिरता है जैनिफर उसके सामने सिगार फूंकती है और फिर सिगार को dustbin फेंग दीती है जिससे dustbin में आग लग जाती है और गाय जलकर मारा जाती है जैनिफर गाय को उसके किये की सजा देना चाहती थी इसलिए उसने एक point में गाड़ी को reverse gear में लिया जैनिफर जानती थी कि उसके पास गाय के खलाब कोई भी प्यांग